तनहाई में खुद को बहुत तूर तक चलते देखा है भीड में खुद को संभलते देखा है और अच्छा है मैं परिंदा हूं मुझे मंदिर मजजित से क्या लेना अच्छा है मैं परिंदा हूँ मुझे मंदिर मजजित से क्या लेना धरम के पिंजरे में मैंने इंसानियत को जलते देखा है जहां मन करता है उढ़ जाता हूं मैं जहां मन करता है उढ़ जाता हूं मैं नहीं ना मुस्लिम न सिक्की ना इसाई जहां मन करता है उड़ जाता हूँ मैं ना हिंदू ना मुसलिम ना सिख ना इसाई ना किसी और मजहब को अपनाता हूँ मैं एक पंची हूँ और बस पंची कहलाता हूँ मैं जब भी इश्वरिया अल्ला ने जब भी इश्वरिया अल्ला ने एक मा की गोद में एक बच्चे को उता रहा है जब भी इश्वरिया अल्ला ने मा की गोद में एक बच्चे को उता रहा है ना वो हिंदू है ना वो मुस्लिम है बस उसके जीने का सहारा है और कितने ही दंगों में तुमने उस गोद को जाड़ा है कौन हिंदू है कौन मुसलिम है चलो आज मुझे बतला दो तुम क्या तुम्हारा धर्म कहता है बस इतना समझा दो तुम अगर तुम्हारी माने तो पहले एक बच्चा इन्सान होता है फिर एक जरासी खाल कटा कर तुम मुसलिम बन जाते हो सर पर पगड़ी रखकर खुद को सिख बताते हो और सफेद धागा डाल गले में फिर मंदिर मस्जिद पर लड़ जाते हो धरम इन्सानियत के विचारों को कहा दफन कराये हो और इन्सा हो फिर इन्सा बनने से क्यों इतना घबराये हो तुम इन्सानों के घर में बच्चों के पड़तक कुत्रे जाते हैं और तुम इन्सानों के घर में बच्चों के पड़तक कुत्रे जाते हैं और तुम से तो हम पंची अच्छे जो खुद उनको उड़ना सिखलाते हैं हम पंची अंडे देकर उन्हें हर धूप छाओं से बचाते हैं और तुम इन्सानों की क्या बात करें जो हिंदू मुस्लिम के नाम पर एक दूजे के बच्चों के गरे काट कर लाते हैं और सीना ठोक के खुद को फिर हिंदू मुस्लिम बतलाते हैं जब जनम की घुट्टी में बच्चों को धरम का पाठ पढ़ाओगे अरे इंसानों ये तो बताओ फिर इंसान कहां से लाओगे जोड जोड कर घर आली शान मनाते हो जोड जोड कर घर आली शान मनाते हो फिर हिंदू मुसलिन के जगड़ों में उनको खूब जलाते हो बस पूरे जीवन में तुम जीना ही भूल जाते हो और पूरे जीवन में तुम जीना ही भूल जाते हो मंदिर में दान कराते हो, मस्जित पे मंदिर में दान कराते हो, दरगाप पर चादर चढ़ाते हो, घर पर माबाप इंतजार में बैठे हैं, उनसे मिल लेना जाते हो एक जमीन में दफनाया जाएगा, और एक गंगा में घुल मिल जाएगा, जब दोनों को प्रक्ति की गोद में समाना है, फिर क्यों पूरे जीवन एक दूजे को सताना है? चलो ये बताओ, जब तप्ती धूप में एक थेले पर अपनी प्यास बुझाते हो, क्या पानी पिलाने वाले का धरम पूछ कराते हो? चलो ये बताओ, जब तप्ती धूप में एक थेले पर अपनी प्यास बुझाते हो, क्या पानी पिलाने वाले का धरम पूछ कराते हो, जब वैशा अलों में जाकर तुम अपनी हवस मिटाते हो, वो किस धरम की नड़की है, क्या कभी जान पाते हो? तुम इंसान सड़कों से नणी बच्चिया तक उठाते हो, फिर हैवानियत का गंदा नाच दिखाते हो, तुम तो मंदिर मस्जित में भी उनकी इज़त को रौध आते हो, फिर किस मूँ से खुद को धरम के ठेके दार बताते हो? गाये तुम्हारी माता है, उसके लिए इंसानों की हत्या तक कर आओगे तुम, फिर बकरे, मुर्गे, भैसे, या किसी अन्य जानवर का, क्या जुर्म है वहिया, जो उन्हें काट कर खाओगे तुम? जब जब सत्ता को हत्याने का, जब जब सत्ता को हत्याने का, लोगों ने सौंग रचाया है, तब तब इन सरकारों ने हिंदू-मुस्लिम को लड़वाया है। और जब जब इश्वरिया अल्ला को दिलों से मिटाया जाता है, तब तब उनके लिए मंदिर मस्जित बनवाया जाता है। अच्छा ये बताओ, राम ने मंदिर खोया था, या अल्ला ने जोली फैलाई थी, तुम उसे जमीन कटपड़ा देते हो, जिसने पूरी काइनात बनाई है। राम भी मिलने आएगा, और अल्ला खुद पीड थप थप आएगा, जिस दिन हिंदू और मुसलिम मिलकर दुनिया को शान्ती का पाठ पड़ाएगा। देखो हिंदूस्तान का तिरंगा भी, देखो हिंदूस्तान का तिरंगा भी, मिलजुल का रहना सिखाता है, जिसमें एक तरफ केसरिया है, और दूसरी तरफ हरा रंग उसकी शान बढ़ाता है। कुछ तो सीखो हम पंचियों से, कुछ तो सीखो हम पंचियों से, आ उड़ना तुभे सिखा दे हम, धर्मों की जंजीरे तोड़ो, एक नई दुनिया से मिलवा दे हम। आ इंसान तुम्हे बनादे हम। चुक्रिया शुक्रिया